देश के अजादी के पिछटर्वे साल के खास मौके पर उत्तरदेश को पिछटर परिगोजनों की सौगात मिलने जा रही है जी हाँ आज लकनों पहुंच रहे पधार मंतीर नरीन दुबूदी वहाँ पर तीन दिवसियर राष्टे न्यू अर्बन इंडिया कॉनक्लेव की शुरुआत करने जा रहे हैं साथी 4,737 करोड की पिछटर परियोजना को लोकापन और श्रिन न्यास भी करेंगे पता दें ये कारक्रम सुबा साड़े दस बजे से शुरू पूने की संभावना है और ऐसे में सोमवार को एक सरकारी बयान में कहा गया था कि न्यू अबर इंडिया थीम पर आज़ित कारक्रम में उत्तपरदेश की राज़िपाल आनंदी बेन पचे मुख्य मंतरी योग के आधितिनात और केंद्री रक्षा मंतरी राज़नाद सिंग भी शामिल होंगे ऐसे में राज़नाद सिंग सोमवार को ही लखनो पहुच गए थे और लखनो राज़नाद सिंग का संसर्दिय निर्वाचन शेत्र भी है और इस कारक्रम में प्रधान मंतरी नरेंद बोदी पीम आवास योजना केंतगर पिचतर जिलो के पिचतर हजार लाबार्टियों को डिजिडल मार्ध्यम से भी जाबी भी सौपेंगे साथ ही योजना के कुछ लाबार्टियों के साथ वर्चल बातचीद भी करेंगे वहीं आपको बता देंगे और इसे में इनका विमोचन भी करेंगे इसके अलावा जनपन लखनओ, कानपुर, गोरकपुर, जहांसी, प्रियागराज, गाज़बाद, बार्नसी के लिए पिच्वत्र लेक्ट्रिक बसों को खारी जंदी दिखाकर रमाना भी किया जाएगा आपको बता दे, एक्सपो में लगाई जा रही तीन प्रदर्शनियों का भी अबलोकन भुक करेंगे ऐसे में प्रधान मंत्री बाबसाहे भीम राम अम्बेट का युनिवोसिटी लखनों में अतल विहारी वाजपई पीट के स्थापना की खोशना भी भुक करेंगे केंड्रिय परिवहन मंत्री नितिन गटकरी ने सुमबार को कहा कि वो एक ऐसा कानून लाने की भुच्णा बना रही है जिसके तहट वहानों के होन के रूप में भारतिय संगीत वार्दे यंत्रों की आवाज का इस्तिमार किया जा सकता है नासिक में एक राजमार के उद्गातन समारों में बोलते हुए गटकरी ने कहा कि वो एम्बुलेंस और पुलिस वहानों द्वारा इस्तिमाल की जाने वाले सायरन का भी अध्यन कर रहे हैं उन्हें आल इंजियर रीडियो पर बज़ने वाले एक अधिक सुखत धुन के साथ बदल रहे हैं गटकरी ने कहा कि उन्होंने लाल बती बंद करती है और अब मैं इन सायरन को भी खतम करना चाहता हूँ अब मैं एम्बुलेंस और पुलिस द्वारा इस्तिमाल की जाने वाले सायरन का अधियन कर रहा हूँ और एक कराकार ने अकाश वानी की एक धुन की रचना की और इसे सुभा सुभा बजाया गया मैं उसी धुन को एम्बुलेंस के लिए इस्तिमाल करने की सुच रहा हूँ ताकि लोगों को अच्छा लगे ये बहुत परिशान करने वाला है खास कर मंतियों के गुजरने के बाद सायरन कस्तिमाल पूरी मात्र में किया जाता है इससे कानों को भी नुकसान पहुंचता है और इसी लिए इस नए कानून को लाने की कोशिश में करूँगा और इस पर विचार में कर रहा हूँ उत्रकंट सरकार ने राज़े में विधान सबस चुनाफ से पहले और यूपी दिली और हर्याना पंजाब में चल रहे किसान आंदोलन के बीच जिलादिकारियों की शक्ती में बड़ा इजाफा किया है जिहां राज़े सरकार ने जिलादिकारियों पर राश्ट्रिय सुरक्षा कानून यानि की रासुका लगाने का अधिकार दे दिया है राज़े सरकार ने तीन महीने के लिए डियम को यह अधिकार दिया है और जिलादिकारी के पास यह अधिकार होगा कि वो इस्तिती की समिक्षा करने की बाद किसी भी ब्यक्ति पर राश्टिय सुरक्षा कानून लगा सकता है राज्य सरकार ने कहा है कि समाज विरोधी शक्तियां कई ऐसी गती वीडियो में हिस्सा ले रहे हैं जिससे राज्य की शांती विवसा भंग हो सकती है इसलिए इन परिस्तितियों से निपट्टे के लिए ये कदम उठाये जा रहा है ऐसे में राज्य सरकार के इस कदम का पूर्थ मुख्यमंत्रियों वरिष्ट कॉंग्रिस निता हरी श्रावत ने विरोध किया है उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि उत्राखण में तीन महीने के लिए राज्य सरकार ये बताने में समर्थ है कि क्या ऐसे इस्तितियां पैदा हो गई है जिसकी वज़ा से राज्य को अलगाने का पैसला लिया गया और जिला अधिकारियों को अधिकार दे दिया गया लगता है तो वो राज्य का लगा सकते हैं हाला कि ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ तीन महीने के लिए है लेकिन इसका विरोध जो है वो हरीश रावत कर रहे हैं और साथ ही हरीश रावत विरोध करते हुए मौन वरत रखने का भी उन्होंने ऐलान कर दिया है शोशल मीडिया प्लेटपॉर्म फेस्बुक इंस्टाग्राम वाटसेप ने 6 घंटे से ज्यादा समय तक डाउन रहने के बाद फिर से काम करना शुरू कर दिया है जी हाँ फेस्बुक इंस्टाग्राम वाटसेप की वेबसाइट फिर से बहाल हो चुकी है अलाकि साइट अभी धीमी हैं कमपनी का कहना है कि इस समस्या को पूरी तरह से ठीक होने में थोड़ा और समय लग सकता है बता दे आपको कि पेस्बुक ने ट्विटर पर कहा कि हमें खेद हैं दुनिया भर के लोग और व्यपार हम पर निर्भर हैं हम अपने एप्स और सेवा को पूरी तरह से बहाल करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं यह बताते हुए हमें खोशी हो रही है कि वो दुबारा से ऑनलाइन वापस आ रही हैं हमारे साथ बने रहने के लिए धने बाद वहीं आपको पता दे इंस्टाग्राम की और से भी ट्वीट कर कहा गया था कि इंस्टाग्राम धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से अब वापस आ रहा है और हमारे साथ बने रहने के लिए धने बाद और इंतरजार कराने के लिए खेद है दरसल सोमवार रात करीब सबनौ बजे भारत समय दुनिया भर के तवाम देशों में फेजबुक इंस्टाग्राम वाटसेप डाउन हो गया था ऐसे में भारते समय अनुसार मंगलवार तकरीवन सुबा चार बजे फेस्बुक इंस्टाग्राम वाटसेप की सेवा फिर से शुरू हो गई यानि कि 6 घंटे से ज्यादा ये पूरी सेवा बाधित रही आला कि अभी ये पता नहीं चल पाया है कि फेस्बुक इंस्टाग्राम वाटसेप इतने घंटों तक डाउन क्यों रहा है और इसलिए सोशल मीडिया पर भी काफी ज्यादा लोग परिशान हो गए थे कुछ लोग ट्वीट का सहरा ले रहे थे ट्वीट कर रहे थे लेकिन उसके बाद 6 घंटे तक ये सभी वेबसाइट नहीं चली ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने 6 घंटे तक काम नहीं किया उसके बाद आज सुबा चार बजे अब सभी चीजे समानने तोर पर चल चुकी हैं लेकिन ये डाउन किस वज़ा से हुई थी अब भी इसका पता नहीं चल पाया है भारती मौसम विभाग की और से केरल में भारी बारिश का अनुमान जोताया गया है बारिश को देखते हुए मौसम विभाग की और से रेड और और औरेंज अलर्ट ज़ारी कर दिया गया है साथ ही आपको बता दे कि मौसम विभाग की ओर से जारी अलर्ट के मतावए केरल के इड़ुकी जुले के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है वही आपको बता दे कोटायाम, पलकर और मलपुरम जिलो के लिए भारी बारिश की संभावना जताई गई है इन सभी जिलों में भारी बारिश को देखते हुए मौसम विभाग की ओर से औरेंज अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग की ओर से जारी पुना अनुमान के मताविक मंगलवाद ग्यारी की आज इन सभी जिलों में भारी बारिश हो सकती है वहीं आपको बता दें आएमजी की ओर से समुंदर के आसपास रहने बाली लोगों के लिए भी चेताबनी जाली की गई है मौसम विभाग ने कहा है कि समुंदर टट के आसपास के शेतरों लक्षदीप शेतरों और दक्षिन पूर्व अरब सागर शेतर में 40-50 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से हावा चलने का नुमान है और साथी मौसम विभाग ने मच्छवारों को भी चेताबनी देते हुए कहा है कि 5 अक्टूबर तक यानि कि आज तक समुंदर में मच्छली पकड़ने ना जाएं और ऐसे में मौसम विभाग में बताया है कि दक्षिन पश्चे मौनसून केरल में सक्रिया है ऐसे में केरल और रक्षिदीप में अधिकान शुस्थानों पर बारिश की संभाबना बनी हुई है साथी सक्रिया मौनसून की वज़ा से दक्षिनी राज्चों में आने वारे दिनों में भारी बारिश की भी संभाबना चताई जा रही है और इसी वचा से मौसम विभाद की ओर से अलर्ट चारी किया किया है तो ऐसे में मौसम विभाद की तरह से अलर्ट चारी किया गया है केरल के लिए औरेंज और रेड अलर्ट चारी किया गया है आपको बता दे मौसम विभाद ने अलर्ट चारी किया है हाला कि अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में उमस भरी गर्मी से लोगों को सामना करना पड़ रहा है और ये उमस भरी गर्मी कब तक जारी रहेगी इसके बारे में अभी तक कोई ऐसा अपडेट खास नहीं है लेकिन केरल की बात करें तो वहाँ पर अभी भी मौनसून सक्रिय है और ऐसे में वहाँ पर बारिश होने की संभाबना है आज भी वहाँ पर कई इलाकों में बारिश हो सकती है साथ ही टटे इलाकों पर भी बारिश होगी इसके साथ ही मौसम भाक ने उधर के इलाकों के लिए रेड और और औरेंज अलर्ड भी जाली किया है IPL में सुमवार को एक बाद फिर से स्लो स्कोरिंग गेम देखने के लिए मिला दिल्ली कैपिटल्स और चन्ने सुपर केंग्स के बीच खेले गए इस मुकाबले में दिल्ली की जीत हुई और सिर्फ 137 रनों का पीछा करने उतुरी दिल्ली की टीम को आखरी ओवर में जाकर जीत मिली और उसने चन्ने को तीन बिकेट से हरा दिया आपको बता दे इसी के साथ दिल्ली कैपिटल्स की टीम एक बाप फिर से पॉइंट टेवल में टॉप पहुँच गई और चन्ने सुपर किंग्स ने इस मैच में पहले बेटिंग की और उसके सिर्फ 136 रनों का स्कूर किया जब दिल्ली कैपिटल्स की टीम लक्षे का पीछा करने उतरी तो तेज शुरुआत मिली लेकिन प्रत्वीशा जल्द ही आउट हो गए इसके बाद शिकर धवन ने अपनी टीम को आगे पढ़ाया लेकिन दूसी तरफ से लगातार फिकेट किरते रहे वहीं बर्दे बॉय कप्तान रिशप पंत भी कोई बड़ा चमतका नहीं कर पाए दिल्ली कैपिटल्स और चौनए सूपर किंग्स का ये मुकाबला आगरी ओवर तक पहुंचा और ऐसे में दिल्ली को आगरी ओवर में छे रनों की ज़वरत थी लेकिन डिर्बिन ब्रावो ने पहले दो रन और फिर वाइट बॉल भी दे दी हाला कि इसके बाद अक्षर पतेल का विकेट गिरा लेकिन अंत में खगिसो रबारा ने चौका लगा कर दिल्ली कैपिटल्स की जीत हुई आगको बता दें आखरी में दिल्ली के लिए शिर्मन ने सिर्फ 18 बॉल में 28 रन बनाया और ऐसे में दिल्ली के खिलाफ चन्ने की बल्ले बाजी इस बार भी फेल साबित हुई रितुराज गायकवार और पाप ड्यू पैलस अपना विकेट जल्थ ही कवा बैठे और इसके साथ ही सुरेश रहना की जगा आयर रॉबिन उत्थपा भी कुछ कमाल नहीं कर पाए चन्ने की और से अमबाती राइडू ने नाबाद 55 रनों की पारी खेली वहीं महिंद्र सिंग दोनी भी कोई कमाल नहीं कर पाया 27 बॉल में सिर्थ 18 रन ही बना पाए साथ ही आपको बता देए कि 20 ओवर में 49 की टीम ने इस तरह पांच विकेट कवा कर सिर्थ 136 रन ही बनाए भारतिय वायू सेना ने पहली बार राफेल की स्केल्प क्रूज मिसाइल के साथ इमेश शेयर की है जी हाँ ये पहली दफा है जब राफेल अपने एक इकरत महत्वपून हतियार पनाली के साथ दिखा हो स्केल्प क्रूज मिसाइल के साथ राफेल विमान हवा में 500 किलो मीटर की दूरी तक हमला कर सकता है और इसे गेम चेंजिंग मिसाइल भी कहा जाता है आपको बता दें कि इस मिसाइल के जरीए दुश्वन के किसी भी बड़े और अती सुरक्षित ठिकाने को असानी से बर्बाद किया जा सकता है राफेल का सबसे बड़ा खतरनाक हतियार है स्केल्प पील-15 M राम मिसाइल और जिससे पड़ोसी दुश्वन देशों की हालत खराब हो जाएगी पाकिस्तान के पास अमेरिका से खरीदा हुआ F-16 फाइटर जेट है तो चीन के पास अपना बनाया हुआ J-20 लड़ा को वनमान है ऐसे में पाकिस्तान का F-16 फाइटर जेट तो भारतिय राफेल के आगे कहीं नहीं ठिकता लेकिन चीन का J-20 फाइटर जेट कई मामलों में राफेल को टक कर देता है लेकिन चीन के फाइटर जेट का जवाब भी हमारे पास है हमारे राफेल में ऐसे हत्यार हैं जो पलक जपकते ही दुश्मन को मौत की नीन सुला दे साथ ही आपको बता दें कि राफेल को आता देख दुश्मन को काल दिखाई देता है और साथ ही आपको ये भी बता दें कि राफेल ने अब ये अपना हत्यार दिखाया है जो 500 किलो मीटर तक हमला कर सकता है और सकैल्प मिसाइल इसका नाम है राफेल के साथ पहली बार ये सकैल्प क्रूज मिसाइल दिखी है और ऐसे में राफेल ये तस्वीरे भी शेयर की गई है आपको बता दें कि सकैल्प क्रूज मिसाइल के बारे में जानकारी भी दी गई कि ये दुश्मन के छिकाने पर असान उत्रखंड जल विद्यूत निगम और उत्रखंड पावा कॉपरेशन लिमिटेट के अधिकारी और करमचारी असोसियेशन के आवहान पर दोनों विभागों के अधिकारी और करमचारी की 6 अक्टूबर से अनिश्चित कालीं हर्ताल पर जाना प्रस्तावित है हर्ताल देखते हुए जल अधिकारी श्री मयोर दिक्षित ने जीवन व्रेखा से जुड़े विभागी अधिकारीों की महत्वकून बैठक लेते हुए जरूरी दिशा निर्देश दिये जनपत अपात काली परिचालन केद्र को 24-7 की तरज पर काम करने के निर्देश दिये हैं साथी शिफ्ट वाक अरम्यों कोगी तैनाती के साथी सुरक्षा के दिश्ट्रिकर परियाप्त पुलिस पल्द तैनात करने के लिए कहा कया है वही आपको बता दे कि आपदा कंट्रोल रूम के दूरभाश नमबरों और 01374222722 को ये मोबाइल नमबर भी चाली किया गया है ताकि प्रचार अपसार करने के इसी के जरिये निर्देश भी दिये हैं ताकि आम जन्मानास अपनी समस्याय आपदा कंट्रोल रूम को बता सके हैं और साथी ऐसे में टेलिकॉम प्रदाता कंपनियों को नेट्वर कनेक्टिविटी सुचारू रखने के निर्देश भी दे दिये गए हैं वहीं स्वास्तविभाग को विद्योद अपूर्ती बाधित होने पर जन्रेटर को सुचारू रखने के लिए ही इर्दन की परियाप्त व्यवस्ता सुनश्चुत करने के निर्देश दिये गए हैं करीब 11,000 फिट की उचाई परिस्ते दुनिया के सबसे खतानाख रास्तों में शुमार गरतांग गली में सीसी टीवी कैमरे लगाने की तयारी चल रही है जिहां गरतांग गली की निगरानी के लिए सीसी टीवी कैमरे लगाने के लिए पत्र लिखा गया है जिस पर पार्क प्रसाशन का कहना है कि इसके लिए बजट भी उपलब्द को चुका है वहीं गरतांग गली में CCTV कैमरे लगने से परचकों को सुरक्षा के साथ ही इस धरवर के सरक्षन के लिए उप्योगी साबित कुगा साथ ही आपको बता दें कि पार्क प्रसाशन गोमुक में भी CCTV कैमरे लगाने की योजना तयार कर रहा है गंगोतरी नैशनल पार्क के रेंज अधिकारी प्रताप पावार का कहना है कि पार्क प्रसाशन गरतांग गली में CCTV कैमरे लगाने की पूरी तयारी कर छुका है और ऐसे में गरतांग गली से दो किलूमीचर पहले ही लंका के पास गरतांग गली जाने के लिए मुख्यगीट का निर्मान किया गया है जहां पर वनकर में गरतांग गली जाने बाले परज़कों के पास और उनकी एंट्री कर सकेंगे उन्होंने कहा कि गरतांगली के मुख्य गेट सहीद सीडियों पर दो से तीन सीसी टीवी कैमरें लगाए जाएंगे जो परज़कों के सुरक्षा के साथ ही पूर्व में गरतांगली को बदरंग करने वाली घर्टाओं पर पैनी नज़र रखेंगे और साथ ही आपको बता दे कि वहाँ पर शुरधालू जो आएंगे चार धाम यात्रा के दर्शन करने के लिए उन पर भी निक्रानी हो सकेगी और ऐसे में सुरक्षा के लिहाज से भी ये एक अच्छी पहल है वहीं आपको बता दे उपने देशक आरेन पांजे का कहना है कि गरतांगली में सीसी टीवी कैमरे लगाने के लिए लोक निर्मान भाग को पत्र लिखा जा चुका है साथी गंगा के उद्गम इस्थान गोमुक के 500 मीटर के दायरे में भी सीसी टीवी कैमरे लगाने की योजना पार्क प्रसाशन तयार कर रहा है और इसके लिए जल्द ही तकनीकी विशेशक्रों की सलहा भी ली जाएगी और पांजे ने कहा कि अगर गोमुक में सीसी टीवी कैमरे लगाने की योजना सपल हो जाती है तो इससे गोमुक में बढ़ रहे मानविय गतिवीडियो पर भी नजर बनी रहेगी साथी एतिहासे आपको बताते हैं कर तांग कली को बदरंग कर रहे लोगों पर भी नजर बनी रहेगी चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं बॉलिवुट की जी हाँ बॉलिवुट के खिलारी अक्षे कुमार जो इन दिनों अपनी आने वाले प्रोजेक्ट्स को लेकर काफी व्यस्त हैं और अक्षे कुमार की फिल्म बेल बॉटम हाली में रिलीज हुई जिसकी आलोशना की भी की गई लेकिन उसके बाद भी अक्षे कुमार पूरी तरह से अपने आगे आने वाले प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है वहीं अब वो अपनी अगली फिल्म की तैयारी में जुटे हैं आपको बता दें अक्षे बहुत जल्द ही फिल्म रक्षा बंदन में नजर आने वाले हैं और इस फिल्म में उनके साथ भूमी पैटने कर भी नजर आएंगी इस वीडियो को शेय करते हुए अक्षे कुमार ने लिखा रक्षा बंदन के सेट पर चान्दी चौक में दोड लगाते हुए कई पुरानी यादे ताजा हो गई क्योंकि ये मेरा जन्मिस्थान है और लोगों की बाते सुनना कभी पुराना नहीं होता है मत्रा के फर्रा इलाके में सेट पंडित दीन दयाल धाम में भार्तिय जनता पार्टी के संसापक पंडित दीन दयाल उपार्धियाए के 105 वी जन तित्थी मनाई कई आपको बता दें जहां उनके नुयाई को की तरफ से विदे विधान के साथ हवन यक्य भी किया गया और पंडित दीन दयाल पार्धियाए को याद करते हुए नमन किया गया इस मौके पर प्रदेश के कैपिनेट मंत्री लक्षमी नरायन चौधरी भी पहुँचे जहां पा उन्होंने दीन दयाल के पतिमापा माल्यापन करते हुए उन्हें नमन किया साथी बताया कि दीन दयाल जी की जहन ते थी मौन आई जा रहा ही है जोकी हमारे लिग गर्ध की बात है क्योंकि पंडित दीन दयाल जी की तरफ से बताय गए मार्क पच्छल का राज देश दुनिया में भारत का नाम रोशन हो रहा है और आगे भी इसी तरह से देश पढ़ता रहेगा पंडिक पर चलते हुए सबसे डोग प्रिया और सबसे सक्तिशाली निता ही ऐसा पुन्य आत्मा इसे पुन्य आत्मा ने भगवार स्रीक्षी के बाद कुछ भूमी में है जन्म रिया हम सब इसके लिए धन्य है पंडिक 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 के बताये हुए वार्ग हमेशा है हमारे भारत्वर्ष के और दुनिया में सुख शांती और संपन्यता के लिए एक इस्थाई प्रियूट से रहेंगे मैं पंडिक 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 के चर्णों में इन्म रियूट से रहेंगे के लिए जेल में रामलीला के मंचन का फैसला किया गया है और इस रामलीला में जेल में के कैदी ही रामलीला के कई पात्रों की रूप में हिस्था लेंगे वही नवरात्रे के पांचवे दिन और दश्वेरे के दिन रावन वद का मंचन भी किया जाएगा रामलीला मंचन में जिसने क्रिश्व जन्माश्वी मंचन में हिस्था लिया था वही अधिकांश कैदी रामलीला के पात्रों की फूमिका निभाएंगे कई अन्य कैदियों ने भी राम लीला में अभिने करने की च्छताई है जिसके बात कैदी हर तिन शांक को राम लीला की रहसल भी कर रहे हैं कि zou यह जब रामलेला का स्टाट हो जाएगी से में तो तब से जो है यहां रामलेला का योजन क्या जाएगा और अभी से जो हैं हमारे बंदी-गण जो है इसे आडियारू इससे पूर्व भी हम मेरे द्वारा कारागार में जन्मास्टिमी का आयोजन किया गया था उसमें जो कलाकार थे वही जो है रामलीला में भी भाग कर ले रहे हैं इसके लावा अन्य लोग भी जो है जो जन्मास्टिमी का कारिकरम देख के जो एक उत्साहित हुए थे वो भी यह जो है रामलीला में अपनी बहुमी का अदта करना चाहरे थे और अपने बंदी गणों का ही मनुधंजन करना है और मैं देश प्रेम की और जागुर और अध्यात्मीग बाहुन्यागरत करना और अच्यों का विकास करना हमारा यह लक्षु है यह वो देश्टे है और समय आने पर यह किया जाएगा कि किसी बाहरी व्यक्तिकों भी बहरी मंक्ख्यातितिकों की बुलाए जाए यान बुलाए जाए पर के दारनात में दर्शुन के लिए बनाए गई इपास के तरफ से आ रहे है यात्रियों के लिए सोन प्रयाक में वेचिंग रूम की विवस्था की गई है इसके रावा यात्रियों को तुंगनात और काली मर्च आती धारमे के सलों की यात्रप भेज़ो जा रहा है आपको बता दें कि केडालना त्यात्र पर आने वाले तीर थीयात्रियों की संख्या में लगातार रिजाबा हो रहा है और ज़ादध तर तीर थीयात्रियों बिना इपास के ही पहुंच रही है। इक वेटिंग का लिस्ट भी जारी करवा दी है। उसमें जैसे ही लोग आ रहे हैं अगर कोई ऐ पास के बिना आया है तो हमने उसका एक वेटिंग लिस्ट बना दी है और जो ऐड़ा जो नहीं आता है यादि कोई गैप रहता है तो उसके साब पिक्षुन को उतने लोग को निकलने का लिए फर्मिशन कर दी जाती है ताकि जो ओवरॉल पूरी संक्या है वो कोट के निरदेशन उसार सीमित रहे इसके अतरिक तहम विभिन चेक पोस्टों पे निरदेश कर दिये हैं कि जो भी य मटन करना है कि और भी हमारे यहां पे तुंगनाजी का मंदिर है और भी कई इस प्रकार के इस्थल हैं वहां भी जाय जा सकता है और उनसे यही निविदन किया जा रहा है कि कि किरपया जो भी साचन के दौरा स्टेट के दौरा सरकार के दौरा लागू करी गई है उसका और इसी के साथ गुड मॉर्निंग इंडिया में बस इतना ही आप देखते रहें निउस वॉल इंडिया